हेलो दोस्तों welcome to my channel Smalltown Trader. यहाँ पे हम बात करते हैं क्रिप्टो करेंसी से रिलेटेड टॉपिक्स पर, लेके आते हैं आपके लिए हर हफ़्ते एक नया कॉइन रिव्यू। आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं इस वीडियो को लाइक करके, शेयर करके, अगर आपको लगता है कि यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन दी जा रही है वो आपके लिए हेल्पफुल है। And guys please subscribe this channel ताकि आप कोई नया वीडियो मिस ना कर दें। लेट्स गो। तो दोस्तों आज हम chart एनालिसिस करेंगे कुछ COINS का और देखेंगे कि वो चार्ट्स पे कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हमें चार्ट्स देख के ही सिर्फ मिल सकती है। कोई कॉइन किस तरह से परफॉर्म कर रहा है और कैसा आगे फ्यूचर में जा सकता है, उसका फ्यूचर प्रेडिक्शन क्या होगा, हम ये काफ़ी चीज़ें पहले पता लगा सकते हैं अगर हम चार्ट पे कैसा पैटर्न फॉर्म हो रहा है ये हम अगर इन्फॉर्मेशन देख सकें। क्योंकि most of the time charts अपने प्रीवियस पैटर्न को ही रिपीट करते हैं, हिस्ट्री में जो उन्होंने पैटर्न्स क्रिएट किए होते हैं उन्हीं को रिपीट करते हैं और उन्हीं की जो रेजिस्टेंस और सपोर्ट होते हैं वही पैटर्न्स को यूज़ करते हैं आगे कोई नया पैटर्न फॉर्म करने के लिए। हाँ दोस्तों, हम किसी भी कॉइन की यूज़ केस में नहीं पढ़ेंगे कि इसका यूज़ केस क्या है, इसकी टेक्निकलिटीज़ क्या है। हम सिर्फ चार्ट के टेक्निकल्स को ही एनालिसिस करेंगे, चार्ट के पैटर्न्स को ही रीड करेंगे। Based on this chart patterns ये मेरे पांच COINS है जो मैंने पिक किए, जो कि मुझे लगता है कि ये CHRISTMAS से पहले या न्यू ईयर से पहले ब्रेकआउट कर सकते हैं और एक्सप्लोजिव मूव दे सकते हैं। दोस्तों पांचवा कॉइन है जो मेरी नज़र में, जो जिसका मैं चार्ट काफ़ी टाइम से एनालाइज कर रहा हूँ, वो है बीटीटी। बीटीटी में एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल फॉर्म हो रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो कि ये काफ़ी टाइम से साइडवेज मूवमेंट में, साइडवेज कंसोलिडेशन में और एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल फॉर्म कर रहा है, जिसकी सपोर्ट और जो रेजिस्टेंस लाइन है काफ़ी क्लियरली बनी हुई है और ये इन्हीं ट्रेंड लाइन के बीच में काफ़ी टाइम से मूव कर रहा है। हमने देखा है कि बीटीटी ने 2019 और 2020 में कोई ज़्यादा मूवमेंट शो किया नहीं है। आप देख सकते हो कि एक मेनली एक स्ट्रेट लाइन लगी हुई है, थोड़े बहुत ऊपर नीचे मूवमेंट होंगे बट ऐसा कोई एक्सप्लोजिव मूव नहीं दिया है। बट अगर हम देखें अर्ली 2021 में काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लोजिव मूव दिया बीटीटी ने और कुछ 3000% का रिटर्न दिया था। यहाँ से अगर हम देखें स्टार्ट हुआ था zero point zero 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 six, zero point zero zero four five zero के अराउंड और जो इसका ऑल टाइम हाई गया था फिर कुछ ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन टू के अराउंड गया था, जो कि कुछ 3000% रिटर्न इसने दिया था। उसके बाद से काफ़ी ज़्यादा मैसिव सेल ऑफ हुआ और, और ये धीरे धीरे साइडवेज मूवमेंट में चला गया और कंसोलिडेट ही हो रहा है तब से। ये जो मूवमेंट है ये अब ये एपेक्स की तरफ अपने बढ़ रहा है और मुझे लगता है कि काफ़ी जल्दी ये यहाँ से ब्रेकआउट करेगा, ये एटलीस्ट इस पैटर्न से बाहर निकलेगा। अब ये ब्रेकआउट करेगा, ब्रेकडाउन करेगा, वो उस टाइम पे हम देखेंगे, बट इस जो पैटर्न से ही बाहर जल्दी निकलने वाला है। अगर मार्केट उस टाइम तक बुलिश रहा, Bitcoin उस टाइम पे बुल रन पे रहा, तो हम देख सकते हैं बीटीटी भी क्या काफ़ी मैसिव बुल रन दे सकता है। Overall BTT looks good on chart.
अब तो दोस्तों हम फोर्थ कॉइन की तरफ बढ़ेंगे और फोर्थ पिक है मेरी Rose R O S E U S D T के पेयरिंग में। ये पैटर्न भी मैं काफ़ी टाइम से ऑब्जर्व कर रहा हूँ और रोज़ को मैं काफ़ी टाइम से फॉलो कर रहा हूँ, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा एक ब्यूटीफुल पैटर्न में ये एक काफ़ी अच्छे सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न फॉर्म कर रहा है। ये एक इसने रिसेंटली एक फेक ब्रेकआउट दिया था और उसके बाद से एकदम सेल ऑफ हो गया था और अपने जो सिमेट्रिकल पैटर्न है उसमें वापस आ गया था। मुझे लगता है कि रोज़ एक अच्छा पैटर्न फॉर्म कर रहा है। ये भी एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न फॉर्म कर रहा है जस्ट लाइक बीटीटी। आप देख सकते हैं इसका वॉल्यूम भी काफ़ी ज़्यादा कम हो गया है और ये साइडवेज मूवमेंट में है, साइडवेज कंसोलिडेशन में है अभी। और इसी जो ट्रायंगल पैटर्न है, सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न, उसकी अपर ट्रेंड लाइन और लोअर ट्रेंड लाइन जो इसका रेजिस्टेंस और सपोर्ट है उसके बीच में मूव कर रहे हैं। हम देख सकते हैं इसका वॉल्यूम भी धीरे धीरे कम होता जा रहा है। और ऐसा होता है कि जब वॉल्यूम कम हो जाता है और मूवमेंट साइडवेज हो जाता है और अगर ये जो मूवमेंट है वो एक तरफ अपेक्स की तरफ बढ़ने लगता है तो हम एक मैसिव वॉल्यूम देखते हैं, उसके बाद एक मैसिव कैंडल देखते हैं, या तो वो ऊपर की तरफ होती है या नीचे की तरफ होती है। अगर ये ब्रेकआउट कैंडल होगी, यहाँ पे ग्रीन कैंडल होगी एक वॉल्यूम के साथ, तो हम देख सकते हैं कि रोज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छे लेवल ब्रेकआउट कर सकता है। रोज़ इस टाइम पे एक्यूमुलेशन फेज में और काफ़ी अच्छा एक्यूमुलेशन टाइम है। नेक्स्ट हम कॉइन देखेंगे एच बी ए आर, जो कि है हेडेरा हैश ग्राफ, और इसमें भी काफ़ी अच्छा पैटर्न फॉर्म हो रहा है। अगर हम चार्ट को देखें तो एक ब्यूटीफुल पैटर्न जो कि कप एंड हैंडल जो फॉर्म हुआ इस पर, और ये काफ़ी अच्छा पैटर्न है, काफ़ी बुलिश पैटर्न है, क्योंकि हमने देखा है कि mostly cup and handle pattern जब फॉर्म होता है तो एक काफ़ी अच्छी हमें कैंडल, बड़ी कैंडल देखने को मिलती है। हमें ऑलरेडी एक यहाँ पे एक, एक अच्छी कैंडल हमें देखने को मिली है जिसमें काफ़ी अच्छा रिटर्न हुआ था और उसके बाद काफ़ी सेल ऑफ हो गया था। अब ये एक हैंडल पैटर्न की एक हम ग्रीन देख सकते हैं। इसमें आप मल्टीपल पैटर्न्स इसमें पॉइंट आउट कर सकते हो, जैसे एक राइजिंग वेज पैटर्न आप देख सकते हो जो कि क्लियर सपोर्ट पे अपने मूव कर रहा है। एक आप ये लोअर ट्रेंड लाइन, एक सपोर्ट लाइन देख रहे हो जो जिसे मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, ये एक काफ़ी अच्छा सपोर्ट एक्ट कर रहा है इसके लिए। और हम देख सकते हैं कि इस राइजिंग एक, एक इस राइजिंग वेज पैटर्न में एक ये काफ़ी अच्छे सपोर्ट पे इस टाइम पे अगर आप बाय करना चाहो तो एक मुझे लगता है काफ़ी अच्छा टाइम है बाय करने के लिए, क्योंकि ये सपोर्ट पे अपने, और यहाँ से अगर ये मूव कर सकता है तो इसके जो टॉप ट्रेंड लाइन है जो कि 0.48 के अराउंड है, वहाँ तक ये मूव कर सकता है। इंटरेस्टिंग बात ये भी है कि इसका जो एक मेजर रेजिस्टेंस है वो फॉर्म हुआ है 0.4104 पॉइंट पे, प्राइस रेंज पे। और अगर यहाँ से ये ब्रेक भी करता है, एक अच्छे वॉल्यूम के साथ ब्रेक करता है तो उस रेजिस्टेंस को भी ब्रेक करेगा और मुझे लगता है कि एक काफ़ी बड़ी हम कैंडल देख सकते हैं। मुझे लगता है पॉसिबल है बिल्कुल, और चार्ट काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, बाय करने के लिए काफ़ी अच्छा एरिया है। अगर आप बाय कर रहे हैं तो इस टाइम पे आप बाय कर सकते हैं।
नंबर टू कॉइन है जो मेरी पिक लिस्ट में है वो है डॉट। डॉट एक अच्छे रन की तरफ बढ़ रहा है और मैं देख रहा हूँ कि डॉट ने काफ़ी मैसिव रन दिया है। यहाँ पे जो मैं देख रहा हूँ कि डॉट ने जो 20 जुलाई को जब टेन डॉलर्स पे पहुँच गया था उसके बाद से सिर्फ ये ऊपर ही मूव कर रहा है और ये फिफ्टी फोर डॉलर्स पे आ चुका है इस टाइम पे। ऐसे मूवमेंट में प्रॉब्लम ये होती है कि कोई पुल बैक मेजर आया नहीं है। हमने एक अगर देखा है कि एक जो पुल बैक आया था थर्टी एट डॉलर्स पे आया था, जो कि ट्वेंटी थ्री डॉलर्स तक इसके प्राइस को ले गया था। एक इसके बाद से कोई मेजर पुल बैक हमने देखा नहीं है, तो हो सकता है कि एक कोई मेजर पुल बैक आए। लेकिन इंटरेस्टिंगली ये है कि डॉट ने अपना ऑल टाइम हाई अभी क्रॉस किया है और ऑल टाइम हाई क्रॉस करने के बाद अगर मैं चार्ट्स को जूम करूं तो इसने multiple times all time high को टेस्ट भी किया और इसके बाद से ऊपर मूव कर रहा है। अगर ये अपने ऑल टाइम हाई को सक्सेसफुली क्रॉस कर पाता है और यहाँ पे ये सस्टेन कर जाता है तो हम देख सकते हैं कि कुछ ही दिनों में शायद विद इन अ वीक हम बड़ी बड़ी कैंडल्स, बड़ी बड़ी ग्रीन कैंडल्स इसमें देख सकते हैं, जो कि इसके प्राइस को काफ़ी ऊपर ले जाएगा और इंटू टू और इंटू थ्री करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा डॉट को, क्योंकि डॉट ऑलरेडी एक मेजर कॉम्पिटिटर है इथेरियम का और डॉट के जो फाउंडर हैं वो भी इथेरियम के को फाउंडर रह चुके हैं, क्योंकि टेक्नोलॉजीज़ में काफ़ी ज़्यादा सिमिलर भी हैं और एक तरह से इम्प्रूव वर्जन है डॉट इथेरियम का। तो अगर हम इसके यूज़ केस को देखें तो हमें पता लगता है कि एक काफ़ी अच्छा रिप्लेसमेंट और एक अल्टरनेटिव है इथेरियम के लिए। तो मुझे लगता है डॉट यहाँ से काफ़ी अच्छी रैली के लिए तैयार है और वो टाइम दूर नहीं जब हम इसमें एक बड़ी एक्सप्लोजिव मूव देखेंगे। तो डॉट के लिए मैं काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव हूँ। तो दोस्तों नंबर वन पिक रहेगी मेरी X R P. X R P इकलौता ऐसा कॉइन है जिसने अभी तक अपने ऑल टाइम हाई को टच नहीं किया है। ये जो Bitcoin का बुल रन था 2020 और 2021 के जो बुल रन में Bitcoin और बाकी अल्ट COINS ने मोस्टली सारे COINS ने अपना ऑल टाइम हाई टच किया और एक नया ऑल टाइम हाई बनाया। But X R P top three coins में होने के बाद भी, इतनी बड़ी मार्केट कैप होने के बाद भी XRP अपने ऑल टाइम हाई को टच नहीं कर पाया। और जो मेन रीज़न था वो इसका था एस ई सी लॉ सूट, जिसकी वजह से इसका प्राइस लेवल काफ़ी ज़्यादा सप्रेस रहा है। लेकिन मुझे लगता है कि अगर हम सिर्फ इसके चार्ट्स को देखें तो इसके चार्ट्स को देख के ऐसा लगता है कि अब ये रेडी है यहाँ से ब्रेकआउट करने के लिए, क्योंकि ये काफ़ी टाइम से साइडवेज मूव कर रहा था और एक सिमेट्रिकल पैटर्न में मूव कर रहा था, जो कि एक बहुत ज़्यादा बुलिश पैटर्न है और अपने रेजिस्टेंस और सपोर्ट को काफ़ी क्लियरली ये मार्क करता चल रहा था। यहाँ से मुझे लगता है कि XRP के पास काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल है मूव करने के लिए और अगर यहाँ से ये ब्रेकआउट करता है तो मुझे लगता है कि सबसे पहले तो अपने ऑल टाइम हाई की तरफ बढ़ेगा और उसे टच करने की कोशिश करेगा, जो कि थ्री डॉलर्स के अराउंड है। शॉर्ट टर्म में एक अच्छा रन दे सकता है ये। लॉन्ग टर्म में डिसाइड होगा कि लॉसूट का रिजल्ट किस तरफ जाता है। अगर पॉजिटिव इन फेवर जाता है तो, तो ये फिर काफ़ी अच्छा मूव दे सकता है। मतलब मैं उम्मीद कर रहा हूँ बीस से पच्चीस डॉलर के आसपास, बट शॉर्ट टर्म में कुछ फाइव डॉलर्स के आसपास ये मूव कर सकता है। Overall X R P is my number one pick that can explode before Christmas और बिफोर न्यू ईयर। तो थैंक यू गाइज, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको लगता है कि ये जो COINS मैंने पिक किए हैं वो ब्रेकआउट कर सकते हैं। आपकी भी यही राय है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में लिख के ज़रूर बताइए। अगर इनमें से आपका कोई कॉइन था जो आप, जिसको आपने होल्ड करके रखा है तो वो भी मुझे बताइए कि आपको क्या उम्मीद है इससे कि कितना ऊपर जा सकता है, कितना प्राइस का रहेगा, कितना प्राइस प्रेडिक्शन आप प्रेडिक्ट कर रहे हैं इसका प्राइस। तो तब तक के लिए गाइस गुड बाय।